आज मैं सोची कि आप लोगों के साथ होममेड प्रीमिक्स शेयर कर दूँ, एकदम इजी और आसान है और काफ़ी सुपर सॉफ्ट मॉइस्ट जालीदार है, आप लोग देख ही रहे होंगे। हाय फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। जो ये आप दूध देख रहे हैं, इसमें मैं विनीगर नहीं डाली हूँ, लेकिन आप है ना इसी स्टेज पे इसमें है ना चंद ड्रॉप है ना विनीगर का डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ये दूध है ना कडल हो जाएगा। लेकिन अगर आप यहाँ नहीं डाल रहे हैं तो आप लास्ट में भी डाल सकते हैं। मैं वन फोर्थ कप चीनी ली हूँ, अगर आप पिसा हुआ लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और वन फोर्थ कप ही मैं मैदा ली हूँ और दो टेबल स्पून मैं कोको पाउडर ली हूँ। और ये सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को छानना बहुत ज़रूरी है, अगर आप एक दो बार छानेंगे तो और भी ज़्यादा अच्छा रहेगा। और हाफ़ टी स्पून है ना मैं बेकिंग पाउडर ली हूँ और उसके आधा मैं बेकिंग सोडा ली हूँ और एक पिंच नमक ली हूँ। आप चाहें तो इसको स्किप कर दें, और अगर आपको इतना ज़्यादा चॉकलेटी नहीं चाहिए ना तो आप एक टेबल स्पून लेंगे ना तो परफेक्ट रहेगा, लेकिन मुझे एक्स्ट्रा चॉकलेटी करना था, इसके लिए मैं दो कर दी हूँ। इससे है ना मेरा बेस काफ़ी ब्लैक ब्लैक हुआ था, आप आगे देखेंगे या शुरू में भी देखे होंगे। और फिर इसका है ना एक स्मूथ सा बैटर बनाना है, लेकिन है ना जो बाहर का प्रीमिक्स हम लोग यूज़ करते हैं उससे थोड़ा सा रनिंग इसको करना है, ज़्यादा नहीं कि कहीं आप ज़्यादा कर देंगे तो आपको बेक करने में बहुत ज़्यादा टाइम ले लेगा और फूगेगा भी नहीं, क्योंकि जब ज़्यादा टाइम ले लेगा तो वो फूगने का प्रोसीजर ही ख़त्म हो जाएगा, तो आपका अच्छा नहीं बनेगा। ये बेस बनाने में कुछ भी नहीं है, लेकिन इन छोटी-छोटी बातों का आप ध्यान रखेंगे ना तो आपका एकदम परफेक्ट बनेगा। अगर आपके पास विस्क है तो आप उससे भी कर सकते हैं, उससे और अच्छे से हो जाएगा, लेकिन चम्मच से भी हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। मैं आपके इजी के लिए बता रही हूँ कि अगर आपको चम्मच नहीं जम रहा है तो आप वो ले लें। और छानना बहुत ज़रूरी है, ये बात मैं आप लोगों को बार बार बोल रही हूँ। उससे क्या रहता है ना कि वो एयर ले लेता है और काफ़ी स्पॉन्जी बनता है, तो आप लोग है ना इन बातों का ध्यान रखना। और है ना इसमें जब मैं विनेगर डाली थी ना तो वो पार्ट रिकॉर्ड नहीं हुआ, लेकिन आप लोग अगर शुरू में नहीं डाले हैं विनेगर तो लास्ट में ज़रूर डालें। अगर डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, लेकिन अगर बाय चांस आपके पास नहीं है, आप सोचो कि विनेगर नहीं है तो मेरा cake ख़राब हो जाएगा, तो आप ऐसा कुछ भी नहीं है, स्किप कर दें फिर भी बन जाएगा, लेकिन उससे क्या और ज़्यादा अच्छा फूगेगा, बस इतनी सी बात है। लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो भी आप बना लेना, एक बार ट्राई तो ज़रूर ही करना। अगर आपको है ना ये चॉकलेट फ्लेवर में नहीं बनाना है, आपको वनीला या और कोई भी बनाना है ना तो उसका एसेंस भी इसमें डालना पड़ेगा आपको। और कोको पाउडर स्किप करके वहाँ पे मिल्क पाउडर आप डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और ये है ना मैं प्री हीट होने के लिए पहले ही रख दी थी दस मिनट के लिए, और मेरे पास स्टैंड, अगर आपके पास स्टैंड नहीं है तो कोई भी प्लेट ही छोटा रहे उसको फ्लिप करके रख देंगे ना, क्योंकि है ना जो आप टिन रखेंगे ना वो टच नहीं होना चाहिए, बस इतनी सी बात है। और फ्राई पैन में जो होल रहता है ना उसको मैं कागज़ से कवर करी हूँ। और ये अपना यहाँ ही पे है ना मैं विनीगर डाल के मिलाई थी उसको, लेकिन वो पार्ट रिकॉर्ड ही नहीं हुआ। लेकिन आप लोग मिला के उसके बाद अपने टिन में ट्रांसफ़र करेंगे।
उसके बाद अपने टिन को टैप टैप कर लें, उससे क्या रहेगा, सारा एयर बाहर निकल जाएगा। अगर नहीं करेंगे ना तो बीच बीच में बड़े बड़े होल रहेंगे जब आप कट करेंगे। और फिर इसको मैं अपने फ्राई पिन में रख दी हूँ, कढ़ाई है ये। और 25 मिनट मुझे लगा था, बाद में मैं टूथपिक डाल के इसको चेक करी हूँ। जब अच्छे से क्लीन आया है फिर इसको मैं निकाल ली हूँ। जब ये ठंडा हो गया है तो उसके बाद मैं इसको डीमोल्ड करी हूँ और कट करके भी बताई हूँ। काफ़ी अच्छा सॉफ्ट सुपर मॉइस्ट और ब्लैक बना था, क्योंकि मुझे ब्लैक ही करना था। अगर आप लोगों को मेरी ये रेसिपी पसंद आएगी तो please like share and subscribe ज़रूर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि मेरी ये रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी। और ये देखिए इसकी जाली कितना ब्लैक लग रहा है ना, मुझे काफ़ी अच्छा लगा था ये बनाकर। जब मैं पहले Homemade Premix से बनाती थी ना तो मैं थिक कर देती थी बैटर, तो मेरा इतना अच्छा नहीं बनता था। तो मैं सोची कि आप लोगों के साथ ये ट्रिक शेयर कर दूं, शायद आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहे। अगर आपके नियर में प्रीमिक्स अवेलेबल नहीं है तो आप लोग ज़रूर ट्राई करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।